Hello friends, this is Rahul and welcome to JRF Dreamers. So friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस बार हमारी क्या CUTOFF रह सकती है NTA UGC NET commerce exam की। तो फ्रेंड्स, मेनली जो हम CUTOFF एस्टिमेट करेंगे वो सिर्फ जनरल कैटेगरी की करेंगे और हम सिर्फ PREVIOUS YEAR को ध्यान में रखकर CUTOFF का एस्टिमेशन नहीं लगाएंगे, हम कुछ फैक्टर्स को ध्यान में रखकर लगाएंगे, जैसे कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ने इस बार अपीयरिंग हुए हैं, क्या हमारा एग्जाम का लेवल था, इन सब फैक्टर्स को हम ध्यान में रखकर जो है अपनी CUTOFF को एस्टिमेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, मेन बात यहाँ पे आती है कि आपके लिए CUTOFF जाना क्यों जरूरी है। देखो फ्रेंड्स, इस बार जो रिजल्ट है वो हमको जल्दी नहीं मिलने वाला, मतलब कि 23 दिसंबर को तो एग्जाम खत्म है, उसके बाद आपको ऑफिशियल आंसर की आएगी। ऑफिशियल आंसर की आने के बाद आप उसको चैलेंज करेंगे और चैलेंज होने के बाद ही हमारे फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो हम कह सकते हैं कि जनवरी की स्टार्टिंग में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो इतना वेट आपको करना पड़ेगा अपने रिजल्ट के लिए। अगर आपको इस एस्टिमेटेड CUTOFF से पता लग रहा है कि आपका नेट या जेआरएफ आपका क्वालिफाई हो जाएगा, तब तो आप रिजल्ट की वेट करिए। अदरवाइज आप क्या करिए, अभी से ही प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। क्यों? क्योंकि अब जो नेट का लेवल रह चुका है वो लेवल नहीं है जो पहले आता था। अब जो लेवल है वो एनालिटिकल वे में क्वेश्चन आस्क किए जा रहे हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ा ज़्यादा प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो कह सकते हैं कि एक दो महीने में प्रिपेयर करने से नेट क्वालिफाई नहीं होने वाला, जेआरएफ क्वालिफाई नहीं होने वाला, तो उसके लिए कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन करने की जरूरत है। तो फ्रेंड्स, आपको इस चैनल पर जो है कंटिन्यूसली रेगुलर वे में जो है NTA UGC NET COMMERCE paper 2 की और पेपर फर्स्ट की वीडियोस मिलती रहेंगी। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप NTA UGC NET COMMERCE की या पेपर फर्स्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। सो चलिए फ्रेंड्स, टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम PREVIOUS YEAR CUTOFF जान लेते हैं कि PREVIOUS YEAR क्या CUTOFF रही थी। तो फ्रेंड्स, आपको पता है कि PREVIOUS YEAR में जो है परसेंटाइल में हमको रिजल्ट मिला था कि परसेंटाइल के अंदर उन्होंने रिजल्ट दिया था, तो CUTOFF तो दी ही नहीं थी। बट अगर हम एक एस्टिमेशन लगाकर चलें कि कितनी CUTOFF रही थी पिछली बार, तो approx on an average NET की जो CUTOFF थी 61% के अप्रोक्स ही थी। और अगर जेआरएफ की बात करें 69% के अप्रोक्स हमारी जेआरएफ की CUTOFF थी। ये एक एवरेज है, जस्ट नोट कि ये इतनी ही हमारी CUTOFF रही थी, क्योंकि परसेंटाइल फॉर्म में रिजल्ट आया था तो CUTOFF का एस्टिमेशन लगाना थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क है। ओके, तो इसको हम बेस मान के चलेंगे कि इसके अकॉर्डिंग ही बताएंगे कि CUTOFF इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। तो ये एक बेस है। चलिए, अब कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि अफेक्ट करते हैं हमारी CUTOFF को। मेनली हमारे फैक्टर्स तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन, लेकिन मैं आपको तीन ऐसे फैक्टर्स बता रहा हूँ जो हमारे सबसे ज़्यादा इंपैक्ट करेंगे हमारी CUTOFF को। सबसे पहला है एग्जाम लेवल। अगर हम एग्जाम लेवल की बात करें तो इस बार जो लेवल था वो ईजी भी नहीं था और डिफिकल्ट भी नहीं था। मेनली हमारी टाइम की मैनेजमेंट की प्रॉब्लम जो है सबसे ज़्यादा थी, टाइम मैनेज नहीं हो पा रहा था। तो हम कह सकते हैं कि हमारा जो एग्जाम का लेवल था वो मॉडरेट था। वो कैसा था? मॉडरेट था। तो अगर आप एग्जाम लेवल के हिसाब से देखोगे तो आपकी CUTOFF जो है पिछली बार के कंपैरिजन में इस बार लो जाने वाली है। अगर सिर्फ एग्जाम लेवल को आप ध्यान में रखोगे तो, तो इस बार जो CUTOFF है वो आपको लो देखने को मिलेगी अगर सिर्फ और सिर्फ एग्जाम लेवल की बात की जाए, क्योंकि एग्जाम लेवल पिछली बार के कंपैरिजन में मॉडरेट रहा है, तीनों शिफ्ट का मॉडरेट रहा है।
ओके, तो फ्रेंड्स एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, काफ़ी स्टूडेंट्स के मन में डाउट रहता है कि इस बार तीन शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। तो आपके मन में ये हो रहा होगा कि किसी शिफ्ट में लो लेवल का आ गया होगा, किसी शिफ्ट में मॉडरेट का और किसी शिफ्ट में हाई का। एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि जो रिजल्ट रहता है वो शिफ्ट वाइज रहता है, ना कि ओवरऑल वाइज। मतलब कि अगर पहली शिफ्ट के अंदर सिक्सटी थाउजेंड स्टूडेंट्स अपीयर्ड हुए तो सिक्सटी थाउजेंड का सिक्स परसेंट जो है उन्हीं को नेट क्वालिफाई माना जाएगा। अगर सेकंड शिफ्ट के अंदर फोर्टी थाउजेंड जो है नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अपीयर्ड हुए तो फोर्टी थाउजेंड का सिक्स परसेंट जो है उन्हीं को ही क्या माना जाएगा, नेट क्वालिफाई माना जाएगा। तो हर एक शिफ्ट के अलग अलग कैंडिडेट्स को निकाला जाएगा, ना कि ये कि आप ओवरऑल को कैलकुलेट करें और उसका सिक्स परसेंट निकालें। दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। ओके, तो इस चीज़ की कंफ्यूजन मत रखना कि हमारे साथ पार्शियलिटी हो रही है उनके साथ नहीं हो रही, तो सभी का जो रिजल्ट रहेगा वो डिफरेंट डिफरेंट रहेगा। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है किसी के सिक्सटी टू परसेंट आए उसका नेट क्वालिफाई हो गया, किसी के सिक्सटी फोर परसेंट आए उसका नेट क्वालिफाई नहीं हुआ, ऐसा भी हो सकता है। ओके, चलिए इसके बाद हम बात करते हैं नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर्ड। तो फ्रेंड्स कॉमन सी बात है, इस बार कैंडिडेट्स जो हैं डबल हुए हैं, क्योंकि इसमें एग्जाम मर्ज हो रहा था जून का भी और दिसंबर का भी। तो कैंडिडेट्स जब मर्ज हुए हैं तो इसका मतलब हमारे कैंडिडेट्स की स्ट्रेंथ जो है पॉजिटिव बढ़ चुकी है। इट मीन्स कि अगर मान लो कि दिसंबर के अटैम्प्ट में बीस हज़ार स्टूडेंट्स ने देना था और दस हज़ार जो है जून के एग्जाम में देना था, तो दोनों को मर्ज करने के बाद थर्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स हो गए हैं। तो इसका मतलब इस बार जो है ज़्यादा नंबर का नेट निकलेगा और ज़्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का ही क्या निकलेगा, जेआरएफ निकलेगा। तो इसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि हमारी CUTOFF कैसी रहेगी, लो रहेगी। एग्जाम लेवल के हिसाब से कैसी रहेगी, लो रहेगी। बट फ्रेंड्स एक टर्निंग पॉइंट आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा, कॉम्पिटिशन लेवल। हाँ जी, इस बार जो कॉम्पिटिशन लेवल था वो टू मच था, मतलब कि बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन लेवल था। क्यों? क्योंकि लास्ट वन ईयर से एक स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहा है अपने एग्जाम के लिए, लास्ट वन ईयर से, मतलब दिसंबर में एग्जाम हुआ था, नवंबर में एग्जाम हुआ था और इस बार भी नवंबर में हुआ है। तो एक साल का गैप थोड़ा नहीं होता, वो भी नेट एग्जाम के लिए, जिसको आप दो तीन महीने में अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इसका मतलब स्टूडेंट्स की जो प्रिपरेशन है इस बार फोर टू फाइव टाइम्स उन्होंने प्रिपरेशन करी है, रिवीजन करी है अपने एग्जाम के लिए। तो कॉम्पिटिशन लेवल इस बार बहुत ज़्यादा है। इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो नेट की CUTOFF कैसी रहेगी, हाई रहेगी। तो दो फैक्टर कहते हैं कि नेट की CUTOFF कैसी रहेगी, लो रहेगी, और एक फैक्टर ऐसा कहता है कि नेट की CUTOFF कैसी रहेगी, हाई रहेगी। तो अगर हम इसका ओवरऑल कंक्लूजन निकाले तो कंक्लूजन हमारा ये कहता है कि एस्टिमेटेड CUTOFF इस बार कहीं ना कहीं थोड़ी सी डाउन जाएगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी कैसी रहेगी, डाउन रहेगी। अगर नेट की बात करें तो कहीं ना कहीं 58% जो है हमारी क्या रहेगी, CUTOFF रहेगी नेट के लिए। एक एस्टिमेशन है फ्रेंड्स, कोई ऐसा तो नहीं है कि पर्टिकुलर इतनी रहेगी, बट एक एस्टिमेशन है, आप एस्टिमेट लगाकर चल सकते हैं। और अगर हम जेआरएफ की बात करें तो CUTOFF कितनी रहेगी, 65% के अप्रोक्स आपको देखने को मिलेगी। ओके, तो थोड़ी सी इस बार डाउन ही जाने के चांसेस हैं, क्योंकि एग्जाम लेवल भी थोड़ा मॉडरेट था और मर्ज भी हो रखे हैं students, but competition level already आपको पता है कि वो हर साल इंक्रीज होता है, ऐसी कोई बात नहीं है।
तो ये कुछ एस्टिमेट है, ये जनरल कैटेगरी का है। अगर आप एससी से बिलोंग करते हैं या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आप इसमें से रिडक्शन रिडक्शन डाल लेना, फाइव परसेंट एस सी के लिए डाल लेना, थ्री परसेंट आप ओबीसी के लिए डाल सकते हैं रिडक्शन इसमें, तो ये आपकी CUTOFF रहेगी। देखो एक एस्टिमेशन लगाया, कोई ऐसा पर्टिकुलर वे नहीं है कि मैं यही कह रहा हूँ कि यही CUTOFF रहेगी। तो इसके थ्रू एक आप आइडिया ले सकते हैं, जनरल सेंस का आइडिया ले सकते हैं और उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट भी कर सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि आपका नेट या जेआरएफ नहीं होगा। Okay, so thank you friends for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करना। ठीक।